Hello friends, welcome to my channel. I hope अब तक आपको मेरी सारी recipes पसंद आ रही होगी। आ, इसके लिए प्लीज़ आप मेरे channel को यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सारी रेसिपी आपको मिलती रहे। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ lauki ka halwa ki recipe, जो कि बहुत ही सिंपल है बनाना। इसको आप vrat में भी खा सकते हो। आ, ये ग्रेटेड लौकी लिया मैंने 500 ग्राम। मैंने इसका पानी नहीं रिमूव किया है, हमें ग्रेट करके रखना है, उसको ही लेना है। इधर मैंने एक पैन में टू टेबल स्पून घी डाला है, क्योंकि हलवा हमेशा घी के साथ अच्छा लगता है फ्रेंड्स। तो मैंने टू टेबल स्पून घी डाला और इसी के साथ जब तक घी मेल्ट हो रहा है हम लोग दूसरी प्रिपरेशन कर लेते हैं। इसके लिए मैंने थ्री टेबल स्पून मिल्क पाउडर लिया है। उसके अंदर मैंने फोर टेबल स्पून दूध डाल के उसका पेस्ट बना लिया है कुछ लिक्विडी फॉर्म में। अब घी हमारा मेल्ट हो गया है तो मैं इसमें जो हमने लौकी ग्रेट की थी ना उसको मैं ऐड कर रही हूँ। लौकी के शीट्स हमें निकाल के ग्रेट करना है, इस बात का ध्यान रखें आप। अब सारी लौकी मैं इसमें पोर करके इसको अच्छे से मैं सेकूँगी घी के साथ। इसको तकरीबन हमें फाइव टू सेवन मिनट्स लग जाएंगे। इसको हमें ऐसे सेकना है ताकि ये बिल्कुल भी रॉ नहीं रहे। यदि हमारी लौकी रॉ रह जाएगी तो हमें उसका टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा हलवे का, इसलिए इसको कम्प्लीटली आप सेकें, कुक करें। और अब फिर मैं इसको कवर लगा के फाइव टू सेवन मिनट के लिए लो फ्लेम पे रख दूँगी। अब देखिए ये काफ़ी हद तक सिक गई है। तो अब हम इसमें हमारे जो दूसरे इंग्रेडिएंट्स हैं हलवा बनाने के लिए वो सब ऐड करेंगे। और जो हमने सबसे पहले मिल्क पाउडर और मिल्क का मिक्स ऐड बना के रखा है उसको मैं इसमें डाल रही हूँ और एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स ये हलवा आप रूटीन में बनाएं तो भी बहुत अच्छा लगता है। और इसका सबसे बड़ी बात कि हम इसको vrat के लिए बना सकते हैं। तो अभी नवरात्रे हैं तो आप उसको नवरात्रा में भी यूज़ कर सकते हो। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, अपने vrat की recipe के लिए ट्राई कर लीजिए इसको, बहुत पसंद आने वाला आपको। ये देखिए अब मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये बच्चों के लिए भी बहुत हेल्दी है, लौकी है इसमें, लौकी हर तरह से हेल्दी है। इसमें घी का भी ज़्यादा यूज़ नहीं हुआ है तो उसके अकॉर्डिंग भी ये बहुत ही हेल्दी है। अब मैंने इसको लिड लगा के रख दिया और मैंने ये टू टेबल स्पून किशमिश और वन टेबल स्पून के अराउंड आलमंड लिए। आप अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हो। ये लगभग टू से थ्री मिनट के बाद में मैंने इसको चेक किया है। हमारा जो दूध का मिक्स था वो ऑलमोस्ट ड्राई हो गया है। तब मैंने इसमें कार्डामोम पाउडर यानी इलायची पाउडर, उसके साथ ही हमारे जो ड्राई फ्रूट्स मैंने चॉप करके रखे थे वो डाले। इस हलवे में आप किशमिश का ज़रूर यूज़ कीजिए, आपको बहुत पसंद आने वाला है किशमिश का फ्लेवर इसके साथ। अब मैं इसमें शुगर डाल रही हूँ, मैं फाइव टेबल स्पून डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें शुगर ऐड या लेस कर सकते हो, वो कम्प्लीटली आपके टेस्ट पे है।
ये देखिए कितना अच्छे से मिक्स हो रहा है हमारा हलवा, बहुत अच्छा बना है, बनके ऑलमोस्ट ये रेडी हो गया है। हमें क्या करना है, इसको अनदर टू टू थ्री मिनट के लिए कुक करना है, ताकि ये जो थोड़ा बहुत इसमें जो मिल्क दिख रहा है वो कम्प्लीटली वैनिश हो जाए, गायब हो जाए। और ये देखिए अब हमारा हलवा रेडी है, मैंने बाउल में सर्व कर लिया है। थैंक.